हेलो ब्यूटिफुल पीबल विल्कम टी लगनो लोगल्स आज हम बात करने वाले हैं फिलको जैसी कामपणी के स्टेलने स्टील डिनर सेट्स के बारे में आज इसकी कम्प्रीट अंबॉक्सिंग करेंगे इसके प्रोडक्स के बारे में जा रहेंगे और आखिर क्या खास यह से इसमें क्या प्राइस रहेंज हैं उन सारी डीटेल के बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो यहां पर मैंने कुछ चीज़ें आप लोग के लिए लगा के रखी हैं जिसे आपको पूरी तरिके से शुरुआ से बॉक्स पाकेजिंग करके दिखाते हैं तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले मैं आपको स्टार्ट करूंगा ग्लास से तो यहां पर कुछ इस टाइप का ग्लास का बॉक्स आता है इसको जड़ा एक बार अन्बॉक्स कर लेते हैं तो अगर आप देखना चाहें तो डिनर से में जनरली छे पी से काफी ठीक ठाक है ना बहुत बड़ा है ना चोटा है तो इसमें आप यह है कि छे लोग के लिए कंप्लीट सर्विंग के लिए यह ग्लास आपके लिए कुछ इस तरीके से देखने में लगेंगे डिजाइन की बात करी जाएं तो इसमें स्क्राचिस नहीं दिखें क्यों स्क्राचिस नहीं दिखते हैं जो कि काफी अच्छा लगता है देखने में तो यहां पे छैपीस ग्लास आपके सामने ये हैं उपर की तरह से बिल्कुर क्लीन फिनिशिंग है होटों में लगेगा नहीं और साथी साथ यहां पे यह जो चैपीस ग्लासें इसको हम पुरी तर कंप्ली डिनर सेट देखने में तो यहां पे कुछ इस तरीके से बॉक्स के ऊपर यह चैपीस ग्लास कुछ इस तरीके से देखने में लगेंगे जब भी आप अपनी डाइनिंग टेवल पर इसको सेट करेंगे तो चलिए दूसरा बॉक्स करते हैं तो दूसरे बॉक्स में लिए पे क्या है देख लेते हैं तो यहां पर आपको मिल जाता है डूंगा यहां पे आपको तीन डूंगी का मतलब होगा सर्विंग दूंगा थोड़ा सा अनूर्विंग इसन पर घर्ण लग होगा है तो यहां और के साथे कुछ तो इसक्स में कर सकते हैं यह मेंनली सर्विंग के लिए ही होता है यहां पर कुछ इस तरीके से आपको आपको यह मिल रही है चीजिए उस सब अच्छी क् uniforms और यहां पे दोट्य से मैं आपको दिखा दूंगा कुछ इस तरीके से हैं इसको भी जल्दी से अंबॉक्स कर लेते हैं और यहां पर तीन दोंगे मिलेंगे ओवियसी बात है कि चावल डाल और यह सब चीजे सर्फ करने के लिए तीन दोंगे तो चाहिए ही होते हैं यहां पर कुछ इस तरीके से यह तीन दोंगे आपको मिल जाएंगे जो कि यहां पर यह लगे हुए हैं इसके बाद हम अन्बॉक्स करने वाले हैं इसका जग ग्लासिस तो हमने कर लिये हैं और आप इंतिजार कर रहे हैं कि कब फुल प्लेट और हाफ प्लेट भी करेंगे तो आप यहां पर जग कैसा मिलता है वो भी देख लेते हैं तो फिलको जैसी कंपनी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है इसके लावा राजकमल भी बहुत पॉपलर है काफी लोग शादी में या किसकी वेडिन सीजन में ज्यादा तर राजकमल और फिलको का ही देते हैं रीजन क्या होता है यह बजट के अंदर आपको देखने को मिल जाता है काफी अची clean finishing के साथ है और उसके साथ Lloyd को भी सामने यहां पर रख देते हैं इसके आगे कुछ थ तरीके से यह और यह आपका डूंगा रहा और उसके बाद आप हम दिखाने वाले हैं, इसके साथ मिल जाती है हमें डोंगे में सर्फ करने वाली ये, डोंगे में जो हम सर्फ करेंगे वो सब स्पून्स, अब देखते हैं स्पून और कटलरी में क्या क्या चीज़े मिलती हैं, यहाँ पर कटलरी कुछ इस तरीके से है, यहाँ पर आपको बड़े वाले डोंगे के लिए एक ये मिलती है, कहने का मतलब यह है कि अगर इस डोंगे की बात करे जाएं तो यह बड़ी स्पून है, और दो छोटी स्मॉल स्पून्स मिलती है, स्मॉल क्या सकते हैं वैसे, अदावाइस मुझे तो लगता है कि यहाँ एक ये स्पून लगेगी इसके साथ, और एक ये स्पून लगेगी इसके साथ, और इसी के साथ-साथ मुझे रखते है ये राइ स्पून है, जो कि आपको बड़ी वाली प्लेट के साथ यहाँ इसके साथ जाएगी, और यहाँ पर यह तीन डोंगे हैं तो तीन बड़ी तो यह complete spoon set है इसको तो open करने की जरुवत नहीं है तो यह complete spoon set है जिसके साथ आपको मिलता है इसके बाद हम बात कर लेते हैं important कुछ चीजों की जो की आपके सामने ये लगी हुई है जरा इसको side में करते हैं और इसको ले आते हैं अपने पास अब यह चीज जरूरी है क्योंकि सबसे important part होता है हर एक dinner set का glass को जरा side में पीछे की तरफ move कर लेते हैं जिससे हमें use करने में और दिखाने में थोड़ा तो यहां पर glass आपके सामने ये लगे हुए हैं और ये रही है आपकी अब कटोरिया यहां पर दो तरीके की मिलती है जरा इसको open कर लेते हैं एक कटोरिय में तो फिलको की marking यहां पर दीख रही है पहले की packaging कुछ इस टाइप से आती थी बट अब packaging बिलकुल white कर दी है तो य तो कटोरिया काफी अच्छी quality की है और यहां पर कुछ इस तरीके से मैं कटोरिया लगा भी देता हूं फिर इसके बाद आपको और धंग से दिखाऊँगा अब यहां पर इसकी बात कर लेते हैं तो यहां पर कटोरी के साथ आ जाती है हल्वा कटोरी अब हल्वा कटोरी को अच्छे size की मिलने वाली है अब जैसे यहां पर हल्वा कटोरी की बात करूँ तो हल्वा कटोरी काफी अच्छी अच्छी से भारी भर कम है हल्वा कटोरी कुछ इस तरीके से अब इसको भी मैं दिखाऊंगा हल्वा कटोरी भी यहां आपके सामने ऐस तरीके से लगा देता हूं जिससे आपके लिए असान रहें देखने में तो दीरे-जीरे करके डिनर सेट कंप्रीट होता जा रहा है तो इस चीज क ढ़ान जीचवा किया चीजवा कि एक 51 piece के डिनर सेट में क्या चीज़े एसी हैं जो मिलती है और जो हमें ध्यान में रखने चाहिए तो यहां पर यहां पर इस तरीके से यह कटूरी यहां पर यह रही इसके बाद हम अनबॉक्स कहने बार से जा रहे हैं लास बट नाथ य ह इसकी quarter plate और full plates तो है आप ये quarter plate ये रही quarter plate का क्या size है क्या weight है क्या design है वो भी देख लेते हैं यहाँ पे मिलती है राजभोग plates राजभोग plates कहने का ये मतलब है कि एक तो weight बहुत अच्छा है उसी के साथ quality लाजवाब quality के साथ है और यहाँ यह जो design होती है इसको हम लोग रा देखने के लिए मिलते हैं तो यह चीज काफी अच्छी है तो यहाँ पे कुछ इस तरीके की राजभोग plates आपको मिल जाएंगी जो कि आपके सामने यह रखी हुई है और उसी के साथ साथ हम यहाँ पर discuss करेंगे अब मैं इसको थोड़ा साइट में कर देता हूं और इसी के कोशिश में करूँ हैं हर एक चीज क्लीम तरीके से आपको दिखा सकूं तो यहाँ पे इसकी फॉल प्लेट हैं जिसका साइज मुझे काफी जादा अच्छा लग रहा है और यहां पे कहीं भी कॉलिटिया साइज को लेकर कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया है अगर आप इ इसी रहती है जिसके अंदर आप सिंगिल या एक दू कटूरिया रखके भी आप इसको यूज कर सकते हैं जिसे कि मैं एक कंप्लीट सेट बना के भी दिखा देता हूं ऐसी आपको 6 पीस मिलती है तो चलिए इस फुल प्लेट के साथ लगा के दिखाते हैं कंप्लीट एक ऐसा देखने में लगेगा उसके साथ तो यहां पे आप फुल प्लेट लगी हुई मिल रही है इसके साथ आप एक यह साइड में सॉफ कर सकते हैं फुल प्लेट और हाफ प्लेट का इतना कॉंबिनेशन है जो कि काफी elegant और काफी decent लगता है तो यहां पे फुल प्लेट हो ज है एक स्पून यहां पे इसके साथ लगेगा तो यह समझे कि एक परसें के खाने के लिए सारा complete सेट है जो कि 6 लोगों के हिसाब से आता है तीन यहां पे दोंगे दिये रहते हैं तो यह कैसा लगा डिनर सेट आपको जरूर बताएगा और साथी साथ मैं आपको दिखा दू है इस चलने सील के ले सकते हैं जितने भी प्रोड़क्स है सब डिश्वाशर सेफ है 100% हिल्दी हाईजिनिक है अगर और भी किसी डीटेल के बारे में जानकारी आपको चाहिए है तो लगनों लोकों को आज ही सब्स्क्राइब कर लीजेगा क्योंकि इस टाइक की वीडियो स हम रेगुलर बेसिस पर लाते रहते हैं थांक यू सो माच कीप सबोरिंग आस